बिल्कुल मार्केट जैसी टेस्ट वाली mataka malai kulfi आप घर पे बना सकते हैं, जिसकी रेसिपी बहुत सिंपल है। इसके लिए यहाँ पे मैंने एक लीटर फुल फैट मिल्क लिया है, इसको बॉईल होने के लिए मैंने रख दिया। तो इस तरीके से चलाते हुए दूध को आपको काढ़ना है अच्छे से। जब इसमें आपको एक उबाल दिख जाए तो इस तरीके से स्क्रेप आउट करिएगा ताकि इसमें मलाई ज़्यादा ना जमे। और इसी दूध से थोड़ा दूध आप कप में निकाल लीजिए। इस तरीके से लगभग दो कलछन मैंने दूध ले लिया। अब इसमें ऐड करेंगे स्वीटनेस के लिए यहाँ पे मैंने मिल्क पाउडर यूज़ किया है, तो लगभग तीन बड़ा चम्मच मैंने मिल्क पाउडर ऐड किया है। और उसी सेम स्पून से मैंने एक टी एक टेबल स्पून मैंने कॉर्नफ्लावर ऐड किया है। इससे अच्छी थिकनेस आ जाएगी दूध में। मिक्स कर लीजिए। अब इस मिक्सचर को दूध में पोर करते हुए आपको लगातार चलाना है। लगातार चलाते जाएंगे तो दूध में लम्प्स नहीं जमेंगे। मिक्सचर को पूरा पोर कर दीजिए, चलाते जाइए। अब दूध को अच्छे से काढ़िए जब तक कि अपनी क्वांटिटी का आधा ना हो जाए। लगभग पंद्रह से बीस मिनट मैंने पकाया, इसमें लास्ट में ऐड कर दिया एक कप शक्कर। शक्कर ऐड करके पंद्रह मिनट इसको और पकाएंगे। पंद्रह मिनट पकने के बाद ये काफ़ी अच्छे से थिक हो जाएगा। इधर अपने पसंद के नट्स जैसे कि काजू और बादाम मैंने ले लिए, इस तरीके से रफली चॉप कर लीजिए। आप पिस्ता और अखरोट का भी यूज़ कर सकते हैं। रफली चॉप कर लिया। इधर पंद्रह मिनट और पकाने के बाद ये काफ़ी बढ़िया से थिक हो चुका है दूध का मिक्सचर और काफ़ी अच्छे से क्वांटिटी में रिड्यूस हो चुका है। मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया है यहाँ पे। अब इसको रूम टेम्परेचर पर आने तक छोड़ दीजिए जब ये अच्छे से ठंडा हो जाए। इधर आप एक ब्लेंडर जार लीजिए और मिक्सचर अच्छे से ठंडा हो गया और काफ़ी बढ़िया ये थिक हो चुका है। आप देख सकते हैं जैसे जैसे ये ठंडा होता जाता है ना, ये काफ़ी थिक हो जाता है। इसको पोर कर दिया। थोड़े से ड्राई फ्रूट जो हमने चॉप किए थे वो डाल दिए। अब इसको बढ़िया से चर्न कर लीजिए, बिल्कुल फाइन सा बैटर होना चाहिए, इतने अच्छे से चर्न करिएगा। और इसको फ्रीज़ करने के लिए यहाँ पे मैंने मिट्टी का बर्तन लिया है। आप किसी आइसक्रीम मोल्ड में फ्रीज़ कर सकते हैं या किसी भी बर्तन या कटोरी में इसको फ्रीज़ कर सकते हैं। ऊपर से फॉइल पेपर से मैंने कवर कर लिया, थोड़े से ड्राई फ्रूट्स भी मैंने गार्निश कर दिए थे। इसको ओवरनाइट फ्रीज़ करेंगे। और जो थोड़े से मिक्सचर मैंने मेरे बच गए थे ना, उसको मैंने इस तरीके से छोटी-छोटी कटोरियों में फ्रीज़ कर दिया। इसको भी फॉइल पेपर से कवर कर दिया। आप अगले दिन आप देखेंगे बहुत टेस्टी और बहुत ही क्रीमी हमारा ये mataka malai kulfi बन करके बिल्कुल रेडी है। जस्ट तुरंत ही मैंने फ्रीज़र से इसको निकाला था और मैंने इसको स्कूप आउट किया फटाफट से। थोड़ा सा पहले आपको हार्ड लगेगा और अंदर से बहुत ज़्यादा क्रीमी, बहुत ही टेस्टी बना था। एक बार आप इसको बनाएंगे तो इसका टेस्ट आपको इतना पसंद आएगा कि आप इसको बार-बार बनाना पसंद करेंगे। घर में सभी ने बहुत मज़े से खाया और तुरंत ही आप देखेंगे ये बहुत जल्दी मेल्ट होने लगा था, इतना ज़्यादा ये क्रीमी बना था। तो इन समर्स में एक बार तो इस रेसिपी को ट्राई करना बनता है और अपनी फीडबैक मेरे साथ कमेंट में ज़रूर से शेयर करिएगा। और अगर मेरी रेसिपीज़ आपको थोड़ी भी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ उन्हें शेयर ज़रूर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ। और ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा जिससे मेरी सारी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। Thank you.